नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील कुमार और स्वागत करता हूं आपका इस चैनल पे। आज के इस वीडियो में मैं आपको चार तरीके बताऊंगा जिससे आप अपने पीसी या laptop पे screenshot सेव कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला और सबसे ईजीएस्ट मेथड है, आप जब अपने laptop या computer के कीबोर्ड को देखोगे तो आपको वहाँ पे एक प्रिंट स्क्रीन नाम का बटन मिलता है जो अभी स्क्रीन पे हाईलाइट भी हो रहा है। तो आपको एक बार उसको प्रेस करना है। तो इससे क्या होता है कि आपका क्लिपबोर्ड जो screenshot होता है कॉपी हो जाता है। फिर आपको क्या करना होता है, पेंट ऐप, जैसे ये पेंट ऐप है आपको ये ओपन कर लेनी है और यहाँ पे आप ये देखिए ये बटन लिखा हुआ है पेस्ट, आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपका ये screenshot यहाँ पे आ जाएगा। आप कंट्रोल प्लस वी भी प्रेस कर सकते हो डायरेक्टली इसको यहाँ पे पेस्ट करने के लिए। तभी इसको मैं जूम, थोड़ा जूम कम करता हूँ और यहाँ पे अभी आप क्या कर सकते हो, यहाँ सेलेक्ट पे क्लिक करके जितना screenshot आपने सेव करना है आप उसको क्रॉप कर सकते हो उतने को। जैसे मैं इतना सेव करता हूँ, अगर आपने पूरा करना है तो आप पूरा भी कर सकते हो। यहाँ पे मैंने करके फिर यहाँ क्रॉप पे क्लिक करना है मैंने, ये देखिए अभी screenshot हो गया। तो यहाँ पे इसको सेव करने के लिए मैंने फाइल पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पे सेव एज, और यहाँ पे अभी डिफरेंट फॉर्मेट्स है, जैसे जेपीईजी फॉर्मेट सेव करके बताता हूँ मैं आपको, आप कोई और फॉर्मेट भी सेव कर सकते हो। और यहाँ पे अभी मैं जेपीईजी पिक्चर पे क्लिक करता हूँ। अभी यहाँ पे कोई भी लोकेशन जहाँ पे आप डेस्कटॉप पे सेव करना चाहते हो या डेस्कटॉप पे क्लिक करके इस फाइल को कोई नाम दे सकते हो। और उसके बाद यहाँ जब आप सेव पे क्लिक करोगे तो आपका ये screenshot एज ए इमेज आपके डेस्कटॉप पे सेव हो जाएगा। सेकंड मेथड जिससे आप screenshot सेव कर सकते हो वो है आपके पीसी में स्निपिंग टूल नाम का ये एक टूल होता है। ये देखिए यहाँ पे मैंने सर्च बॉक्स पे स्निपिंग टूल लिखा तो यहाँ पे स्निपिंग टूल ये आ गया। तो यहाँ पे मैंने इसको ओपन करना है। इस टूल की मदद से भी आप screenshot सेव कर सकते हो। न्यू पे क्लिक कर लेना आपने, यहाँ पे न्यू पे क्लिक किया आपने तो ये सारी स्क्रीन थोड़ा सा हाईलाइट हो जाएगी। तो अभी आपको क्या करना है, अपने माउस कर्सर को ऐसे मूव करना है जहाँ से आप screenshot, जिस हिस्से का screenshot लेना चाहते हो, अगर पूरे का लेना चाहते हो इस कॉर्नर से शुरू करोगे और इस कॉर्नर तक लेके जाओगे। तो अगर आप थोड़े हिस्से का लेना चाहते हो, जैसे स्क्रीन का थोड़ा पार्ट का screenshot लेना चाहते हो, तो आप ऐसे इसको करोगे, हाईलाइट करोगे माउस को। और यहाँ पे ये देखिए ये screenshot हाईलाइट हो गया है। तो अभी मैं यहाँ फाइल पे क्लिक करके सेव एज और यहाँ पे पीएनजी फॉर्मेट, जेपीजी फॉर्मेट और डिफरेंट फॉर्मेट्स होते हैं, जैसे जेपीजी हम हम सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे इमेज को थोड़ा नाम देना चाहते हो कोई अलग तो आप वो एंटर कर सकते हो। और उसके बाद सेव पे हिट करोगे तो ये फाइल जेपीजी फाइल आपके पीसी पे सेव हो जाएगी। screenshot सेव करने के लिए थर्ड मेथड है, आप विंडो प्लस प्रिंट स्क्रीन को प्रेस कर सकते हो। आप अपने कीबोर्ड पे देख सकते हो, Windows का आइकॉन देख सकते हो, उसको प्रेस करना आपने पहले, और फिर प्रिंट स्क्रीन जो पहले हमने बटन प्रेस किया था प्रिंट स्क्रीन, फिर उसको प्रेस करना आपने। और ये देखिए थोड़ा सा स्क्रीन ब्लिंक होती है, इसका मतलब होता है कि screenshot सेव हो गया है। अभी ये screenshot आपके पिक्चर्स में होगा। यहाँ पे मैं फोल्डर्स पे क्लिक ओपन करता हूँ और यहाँ पे आप देखिए ये लिखा हुआ है पिक्चर्स, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ये देखिए लिखा हुआ screenshots, यहाँ पे ये हमारा screenshot अभी अभी जो हमने screenshot लिया है ये यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेव हो गया है। ऐसे करके भी आप screenshot सेव कर सकते हो। अभी जो फोर्थ मेथड है screenshot सेव करने का, ये तब बेनिफिशियल होता है जब आपने मल्टीपल Windows ओपन की हुई हैं और आप किसी एक पर्टिकुलर विंडो का screenshot लेना चाहते हो। जैसे यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको, ये देखिए अभी दो Windows हैं, जैसे एक तो यहाँ पे खुला हुआ पेज, एक यहाँ पे पेज खुला हुआ है। तो अगर आप इस पेज का screenshot लेना चाहते हो या इस पेज का screenshot लेना चाहते हो, इसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो एक्टिव पेज होगा, जैसे इस टाइम ये एक्टिव पेज है, तो मुझे क्या करना है, इस एक्टिव पेज का screenshot लेने के लिए ऑल्ट की प्लस प्रिंट स्क्रीन को मैंने प्रेस करना है। जो अभी ये एक्टिव विंडो का screenshot जो है कॉपी हो गया है। तो अभी हमें क्या करना है, फिर से पेंट ऐप को ओपन करना है और यहाँ पे कंट्रोल वी को मैं प्रेस करता हूँ तो ये देखिए एक्टिव जो विंडो थी उसका ही screenshot सेव हुआ है, पूरी डेस्कटॉप का screenshot सेव नहीं हुआ है। ऐसे करके भी फिर से आप इसको क्रॉप कर सकते हो या पूरी इमेज को सेव करना है तो पूरी इमेज को सेव, सेव करके या फाइल पे क्लिक करके सेव कर सकते हो किसी भी फॉर्मेट में। Okay, thank you very much for watching this video. और अच्छे और इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।